खरगोन जिले के सेगांव में आज कृषि विभाग ने बड़ी कार्यवाही करते हुए खरगोन जनपद अध्यक्ष प्रतिनिधि संतोष पवार की कीटनाशक दुकान गायत्री कृषि सेवा केंद्र को सील किया है। सेगांव के लोनारा रोड पर स्थित गायत्री कृषि सेवा केंद्र खरगोन जनपद पंचायत अध्यक्ष संतोषी बाई के पति का प्रतिष्ठान है। भाजपा समर्पित जनपद अध्यक्ष प्रतिनिधि की दुकान को अनियमितता के चलते सील करने से हड़कंप मच गया है। कृषि विभाग के निरीक्षण के दौरान स्टॉक रजिस्टर और प्रिंसिपल सर्टिफिकेट नहीं पाया गया था। कीटनाशक अधिनियम की विभिन्न धाराओं के अंतर्गत गोडाउन और दुकान दोनों को आगामी आदेश तक सील करते हुए लाइसेंस भी कृषि विभाग ने निरस्त कर दिया है। वरिष्ठ कृषि विस्तार अधिकारी राजाराम चौहान ने बताया कि पिछले दिनों मां गायत्री कृषि सेवा केंद्र का निरीक्षण के दौरान स्टॉक रजिस्टर, भाव सूची और कुछ कीटनाशक दवा के प्रिंसिपल सर्टिफिकेट नहीं पाए गए थे। अनियमितता के चलते उप संचालक कृषि को निरीक्षण प्रतिवेदन दिया गया था। उप संचालक महोदय के निर्देशानुसार कार्यवाही की गई है। दुकान और गोडाउन सील कर व्यापार लाइसेंस निरस्त किया गया है। सेगांव से संजय जायसवाल की रिपोर्ट।
आज दुकान को सील किया गया, क्या कारण है?
हाँ, आज माँ गायत्री कृषि सेवा केंद्र को सील किया गया है। इसमें क्या है कि 18/10/2022 को मेरे द्वारा और अपने अनुभागीय कृषि अधिकारी TS Mandloi sir द्वारा औचक निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान इनके द्वारा भाव सूची नहीं बनाई गई और प्रिंसिपल सर्टिफिकेट जो रहते दवाई के वो कुछ तो दिए थे, लेकिन बाकी कुछ बिना इंदराज के उन्होंने व्यापार किया जा रहा था और स्टॉक रजिस्टर नहीं बनाया। इस आधार पे हमने जो निरीक्षण प्रतिवेदन उप संचालक महोदय को दिया था, इसके आधार पर इनका लाइसेंस निरस्त किया गया।
क्या आज दुकान सील की गई?
जी, उप संचालक कृषि द्वारा निर्देशित किया गया कि उक्त दुकान को सीज कर लाइसेंस प्रतिबंधित किया गया था, निलंबन किया गया था, तो उसको सीज कर व्यापार बंद करने का कहा गया था।
क्या नाम लिखते हैं आप?
मैं राजाराम चौहान, मैं वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी सेगांव।
क्या पोस्ट पे?
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।